साथियों जय हिंद। प्यारे बच्चों, मैं loco pilot Gaurav Yadav channel पर आपका स्वागत करता हूं। साथियों आज है 22 मार्च और 22 मार्च से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट current affairs और उससे संबंधित staticgk के क्वेश्चंस बन रहे होंगे उनको हम आज इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ साथियों वीडियो को ध्यान से देखना और पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन स्किप करने का नहीं है। साथियों वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक बार लाइक और शेयर जरूर करना। हाल ही में तमिलिसाई सौंदरराजन ने इस्तीफा दिया है, वह किस राज्य की राज्यपाल थी? कौन? तमिलिसाई सौंदर्य किस राज्य की राज्यपाल थी? वो थी तेलंगाना राज्य की। किसकी थी? तेलंगाना राज्य की। नेक्स्ट, हाल ही में पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? PV Narasimha Rao memorial award ये किसको मिला है? रतन टाटा को। किसको मिला है? रतन टाटा को। नेक्स्ट, तैंतीसवें सरस्वती सम्मान 2023 के लिए किसे चुना गया है? तैंतीसवां सरस्वती सम्मान 2023 किसको मिला है? प्रभा वर्मा को। और बत्तीसवां सरस्वती सम्मान शिवशंकर सूर्यवंशम को मिला है। किसको? शिवशंकर सूर्यवंशम को। I Q air quality report 2023 के अनुसार सबसे प्रदूषित देश कौन सा है? सबसे प्रदूषित देश ये बना है बांग्लादेश। कौन सा? Bangladesh. I Q air quality report के अनुसार सबसे प्रदूषित देश है दुनिया का बांग्लादेश। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाया गया है? 20 मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाया गया है? 20 मार्च को। नेक्स्ट, हाल ही में चर्चा में रहे चक्रवर्ती तूफान मगन का संबंध किस देश से है? मगन का संबंध किससे है? ऑस्ट्रेलिया से है। चक्रवर्ती तूफान का नाम क्या है? मगन है, ये ध्यान रखना है। ये ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं एंथनी अल्बनीज। कौन है? एंथनी अल्बनीज। और यहाँ की कैपिटल है कैनबरा। कैपिटल है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे छोटा महाद्वीप है, सबसे छोटा महाद्वीप है और सबसे बड़ा द्वीप है। द्वीप सबसे बड़ा है और महाद्वीप सबसे छोटा है। नेक्स्ट, दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी? आईक्यू के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित देश तो बना है बांग्लादेश, और सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी बनी है? वो बनी है नई दिल्ली। कौन सी बनी है? नई दिल्ली। मोनोजाइट किसका अयस्क है? मोनोजाइट सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा, मोनोजाइट किसका अयस्क है? थोरियम का। मोनोजाइट किसका अयस्क है? थोरियम का। ये कहाँ सबसे ज्यादा इसके भंडार जो पाए जाते हैं वो राजस्थान के बाड़मेर में इसके भंडार पाए जाते हैं थोरियम के। और ये जो है इस तरीके का एक शेप है होती है, जैसे कि सेंधा नमक जो होता है ना, जैसे फिटकरी होती है उसके जैसा होता है।
दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद किस देश में बनाई गई है? ये बनाई गई है सऊदी अरब में। दुनिया की पहली थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद ये बनी है सऊदी अरब में। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद और यहाँ पर जो करेंसी चलती है वो चलती है सऊदी रियाल। जब बात करते हैं थ्री डी प्रिंटेड मस्जिद की तो बात कर लेते हैं थ्री डी प्रिंटेड मंदिर कहाँ बना है और थ्री डी प्रिंटेड ऑफिस कहाँ खोला गया है। तो बेंगलुरु में भारत का पहला थ्री डी पोस्ट ऑफिस खोला गया था और थ्री डी मंदिर जो बनाया गया था वो बनाया गया था तेलंगाना में। कहाँ? तेलंगाना में। Next, United Nation Development Programme UNDP द्वारा जारी की गई लैंगिक असमानता सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? United Nation Development Programme UNDP जारी करते हैं एक लैंगिक असमानता सूचकांक, यानी कि प्रति 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं। तो भारत का कौन सा नंबर है? भारत का नंबर है इसमें 108। भारत का कौन सा नंबर है? 108 है। टोटल 193 देशों की एक सूची तैयार की गई थी, इसमें से भारत का 108वां नंबर है। टॉप थ्री कंट्रीज की बात भी कर लेते हैं तो सबसे नंबर वन डेनमार्क रहा है, नॉर्वे रहा है दूसरे नंबर पर और तीसरे नंबर पर स्विट्जरलैंड रहा है। और जो सबसे लास्ट के पायदान पर रहा है वो है सोमालिया। कौन सा? सोमालिया। तो इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट बात यही है कि भारत का कौन सा नंबर है? भारत का नंबर है 108 और टॉप वन पर डेनमार्क और नंबर दो पर नॉर्वे है। साथ ही वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। धन्यवाद।